Hello friend, welcome to my channel. आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेके आई हूँ। ये है मोमोज जो सबका फेवरेट होता है और उसके साथ मैं लेके आई हूँ ये लाल वाला चटनी। तो देखिए मोमोज कितने अच्छे से बना है, बहुत ही सॉफ्ट बना है। आप एक बार इस तरह से बनाओगे तो मार्केट से खाना भूल जाओगे, घर के बना आप खाना पसंद हमेशा करोगे। तो देखिए कितनी अच्छे से बना है और बिल्कुल भी आसान तरीके से बनाऊंगी मैं ये जो मोमोज और उसकी चटनी। तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। और इसके लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर मैदा और इसमें ले रही हूँ थोड़ा सा नमक। इसको अच्छे से मिला लूँगी और थोड़ा थोड़ा पानी देके इसको एक थोड़ा सा नरम रोटी या चपाती से थोड़ा नरम आटा इसको हम लगाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी देके इसको बहुत अच्छे से गूंद लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से नरम बनाएंगे इसका डो, रोटी से थोड़ा नरम। और ये देखिए हमारा डो रेडी हो गया। अब इस स्टेज में थोड़ा सा तेल लेके इसको और थोड़ा सा हम मसलेंगे और इसको ढक के रख देंगे आधा घंटा के लिए। और देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा तेल लेके इसको अच्छे से मसलूंगी और इसको ढक के रख दूंगी। तो प्लीज़ ये रेसिपी आप लोग को अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को एक सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इसके लिए मैं मसाले के लिए ले रही हूँ यहाँ पर गोभी और थोड़ा सा धनिया का पत्ता, अदरक को इस तरह से मैंने ग्रीट कर लिया है और लहसुन भी उसी तरह से ग्रीट कर लिया है, तीन चार हरा मिर्च और थोड़ा सा गाजर, गाजर को मैंने इस तरह से ग्रेट कर लिया है और कैप्सिकम और एक बड़ा साइज का प्याज। तो चलिए सबसे पहले इस हम चटनी बनाने के लिए गैस में चढ़ा देते हैं। यहाँ पर ले रही हूँ मैं एक टमाटर और चार सूखा लाल मिर्च और इसको थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा ही नमक देके इसको दो सीटी लगा लेंगे और इसका हम एक अच्छा सा चटनी बनाएंगे। तो देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक देके इसको दो सीटी लगा लूँगी। और प्लीज़ फ्रेंड ये वीडियो ज़रूर लास्ट तक देखिएगा। तो यहाँ पर मैं कढ़ाई गरम करके इसमें सरसों तेल ले रही हूँ लगभग टू टेबलस्पून और इसमें डाल रही हूँ मैं जीरा और जीरा को अच्छे से चटकने देंगे और जीरा थोड़ा भून जाए। यहाँ पर डाल रही हूँ मैं लहसुन और थोड़ा सा लहसुन मैं बचा के रखूँगी चटनी के लिए। और यहाँ पर ले रही हूँ हरा मिर्च और प्याज और इसको अच्छे से भून लेंगे। और उसके बाद मैं ले रही हूँ अदरक और सारे चीज़ को अच्छे से भूंजेंगे। और यहाँ पर ले रही हूँ मैं शिमला मिर्च या कैप्सिकम। कैप्सिकम थोड़ा टाइम लेता है और गाजर को भी यहीं पर डाल लेती हूँ। मैं सारे चीज़ को बहुत ही बारीकी से कट किया है, तो आप जितने हो सके उतनी बारीकी से काटना। तो यहाँ पर मैं पत्ता गोभी को भी डाल रही हूँ और साथ में धनिया का पत्ता को भी डाल रही हूँ। और ये देखिए यहाँ पर मैं अपनी स्टफिंग के हिसाब से नमक डाल रही हूँ। लगभग एक चम्मच मैं नमक यहाँ पर डाली हूँ। और इसको हाई फ्लेम में हम पकाएंगे जब तक इसका सारा पानी निकल जाए, बिल्कुल हाई फ्लेम में, बिल्कुल इसी तरह देखिए। इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है, बिल्कुल इसको फैलाते हुए इसका सारा पानी सुखा लेना है। और हमारा ये स्टफिंग रेडी हो गया। तब तक हम लोग चटनी बना लेते हैं। और ये देखिए टमाटर हमारा अच्छे से पक गया है। अब यहाँ पर हम छिलका निकाल देते हैं। और देखिए टमाटर हमारा पक गया है। अब इसको हम ठंडा होने देंगे। और यहाँ जो टमाटर का हम जो पानी यूज किए थे उस टमाटर का पानी को भी हम ग्राइंडिंग जार में ले लेंगे। उसको वेस्ट नहीं करना है क्योंकि हमको पानी की ज़रूरत है। तो इसको अच्छे से एक पेस्ट बना लेंगे। तब तक हम कढ़ाई गरम करके उसमें अदरक लहसुन को डाल देंगे और इसको थोड़ी देर भूंजेंगे लगभग 30 से 40 सेकेंड तक। और कच्चा स्मेल चला जाए तब डाल देंगे हमारा पेस्ट। देखिए इसका रंगत कितनी अच्छे से आया है। और ग्राइंडिंग जार को भी धो के थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। ये जो चटनी बहुत ही चटपटा बना था और मोमोज़ का चटनी हमेशा चटपटा होता ही है। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक। ध्यान रखिए मैं उबालते हुए थोड़ा सा नमक यूज़ की थी। और यहाँ पर डाल रही हूँ मैं टमाटो केचप और सोया सॉस। और यहाँ पर डाल रही हूँ मैं लेमन जूस। आपके पास विनेगर हो तो विनेगर डाल दीजिएगा। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा स्टिकनेस के लिए आधा चम्मच से भी छोटा मैं डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर, कॉर्नफ्लोर। और इसको अच्छे से मिलाएंगे। और लास्ट में हम डाल देंगे इसमें कुटी हुई काला मिर्च। और देखिए हमारा चटनी बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसको साइड कर देते हैं। अब चलिए मोमोज बनाने की तरफ। और इसका आटा देखिए बहुत ही अच्छे से बना है हमारा आटा। और इसको छोटा-छोटा लोई निकालेंगे। देखिए आट पूरी से भी छोटा लोई, ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे। और इस तरह से आटा को डस्ट कर देंगे, आटा या मैदा डस्ट कर देंगे। और इसी तरह से हम मोमोज को बेल लेंगे। इसको बहुत मोटा नहीं करना है, पतला करना है ताकि मोमोज हमारा ट्रांसपेरेंट हो सके। और देखिए मैंने इसको बेल लिया है। अब इसमें हम स्टफिंग भरेंगे।
देखिए बिल्कुल इसी तरह से ये थोड़ा बड़ा हो गया है। मोमो जितना छोटा हो उतना अच्छा रहता है। तो इसको हम देखिए इस तरह से प्लेट दे दे के इसको हम कवर कर देंगे। इस तरह से प्लेट दे दे के इसको हम कवर कर देंगे। और ये देखिए ये बहुत ही आसान से हो जाता है और ये बन के रेडी हो गया है। इसका ऊपर का पार्ट आप निकाल सकते हैं, वरना ऐसे ही भी रख सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसी तरह से सारे मोमोज को स्टफिंग भर लिया है। और चलते हैं इसको स्टीम करने की तरफ। मैं इस यहाँ पे एक डिश में थोड़ा सा पानी ले लिया है और इस तरह से एक छन्ना ले लिया है और उस चिपके नहीं मोमोज, इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा तेल को ग्रीस कर रही हूँ। और देखिए हमारा हो गया। अभी पानी भी नीचे गर्म है और सारा मोमोज को हम यहीं पर एक एक करके डाल देंगे। मोमोज खाने में सबको बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही चटपटा तो होता ही है मोमोज। तो आप घर पे बनाइए और खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। इस तरह से बनाइए और खाइए। अगर ये रेसिपी आप लोग को अच्छा लगे प्लीज़ चैनल को एक सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और मुझे कमेंट के थ्रू बताइए कि कैसा बना था हमारा ये मोमोज। ये तो बहुत ही अच्छा बना था। देखिए मैं इसको लगभग पंद्रह से बीस मिनट पकाई हूँ। अब कितने अच्छे से हमारा मोमोज बन के रेडी हो गया है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिख रहा है ना मोमोज। बहुत ही अच्छा था हमारा ये मोमोज, बहुत ही सॉफ्ट था। और इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में, हम सारे मोमोज को निकाल लेंगे। बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। सारे मोमोज हमारा निकाल लिए हैं इस तरह से। और इसको सर्व करेंगे चटनी के साथ। ये देखिए मोमोज हमारा बिल्कुल रेडी हो गया। तो प्लीज़ मुझे कमेंट के थ्रू बताइएगा और मुझे बताइएगा कैसा बना था हमारा momo. Thank you for watching. ऐसे ही देखते रहिए मेरे वीडियो को और लाइक दीजिएगा एक। Thank you for watching. Thank you friend.